बिहार सरकार दो बड़े स्टेडियम का निर्माण करने जा रही है। छुट्टियों के दिन में यहाँ इतनी भीड़ उमड़ती है कि मेला जैसा नज़ारा रहता है। इसका लुत्फ उठाने के लिए गोवा और अंडमान नहीं जाना पड़ेगा। सरकार गंगा रिवर फ्रंट पर स्टेडियम, मॉल, कल्चरल व यहाँ राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की कई ऐसी चीज़ें बनेगी जिसका लुत्फ यहाँ पहुँचने वाले लोग बड़े आनंद से उठा सकेंगे। हेलो दोस्त, welcome back to channel. आपका दोस्त आपके साथ है तो एक और नए अपडेट को लेकर हम लोग हाजिर है। अभी हम लोग खड़े हैं गाय घाट पुल के नीचे और यहाँ आप देखेंगे तो मरीन ड्राइव फेज टू का निर्माण कार्य जो कि गाय घाट तक पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुका है। यहाँ आप जैसे ही पहुँचेंगे तो देख सकते हैं, पूरे पीछे देखेंगे तो बड़े-बड़े मशीन जो कि सुपर स्ट्रक्चर बनाने और लगाने का काम कर रही है। फिलहाल जो कि पटना का मरीन ड्राइव पूरे बिहार में चर्चा का विषय बना है। आपको बताते चले दोस्तों, अक्सर पूरे बिहार के लोग यहाँ पहुँचते हैं तो मरीन ड्राइव जरूर आना पसंद करते हैं, क्योंकि मरीन ड्राइव कोई कहे कि पिकनिक स्पॉट बना हुआ है। मरीन ड्राइव को राज्य सरकार और विकसित करने जा रही है, उसी के बारे में हम लोग ये वीडियो लेकर आए हैं। मरने वाले समय में टूरिस्ट प्लेस बनाने की तैयारी चल रही है। यहाँ आपको स्टेडियम भी बनेगा, मॉल भी बनेगा, स्विमिंग पूल बनेगा, तमाम चीज़ बनेगा। तमाम जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। चलिए, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दे, साथ ही साथ अपने भाई को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें। अगर ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक करना ना भूलें। पटना में गंगा किनारे बने मरीन ड्राइव को सरकार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विकसित करेगी। यहाँ राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर की कई ऐसी चीज़ें बनेगी जिसका लुत्फ यहाँ पहुँचने वाले लोग बड़े आनंद से उठा सकेंगे। दोस्तों, इसके लेकर राज्य के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने रविवार को फिर से समीक्षा बैठक की। इस फॉलोअप मीटिंग में कई चीज़ों पर विस्तृत चर्चा किया गया है। आइए आपको बताते चले दोस्तों कि आने वाले समय में पटना के मरीन ड्राइव पर क्या-क्या बनने वाला है। सरकार गंगा रिवर फ्रंट पर स्टेडियम, मॉल, कल्चरल व recreation centre, museum, parking, park, water sports activity तथा साइक्लिंग ट्रैक का निर्माण कराएगी। इन सुविधाओं को विकसित हो जाने के बाद राज्य के लोगों को वाटर स्पोर्ट्स का लुत्फ उठाने के लिए गोवा और अंडमान नहीं जाना पड़ेगा। पटना मरीन ड्राइव के लिए बनी विकास की योजना पथ निर्माण विभाग, नगर विकास एवं आवास मंत्रालय, पर्यटक विभाग की हो सकती है। इसमें दो बड़े स्टेडियम भी बनाए जा सकते हैं, जिसमें एक क्रिकेट और एक फुटबॉल का हो सकता है। छुट्टियों के दिन में यहाँ इतनी भीड़ उमड़ती है कि मेला जैसा नज़ारा रहता है। लोगों की इतनी भीड़ को देखते हुए आने वाले दिनों में यहाँ पर्यटक की सुविधा को विकास किए जाने की योजना है। शुरू में पार्किंग प्लेस और कई जगहों पर सेल्फी पॉइंट बनाए जाएंगे। इसके साथ राजधानी रिवर फ्रंट डेवलपमेंट योजना के तहत शहर में 20 घाटों का निर्माण की योजना थी, इसमें 16 को पूरा कर लिया गया है। रिवर फ्रंट का विकास पटना लॉ कॉलेज से आगे तक हो चुका है। तो दीघा से दीदारगंज तक बन रहे गंगा पथ की कुल लंबाई 20.5 किलोमीटर है। इसका पहला चरण दीघा से पीएमसीएच तक पूरा हो चुका है। यह भाग 7.4 किलोमीटर लंबा है, जिसमें 6.5 किलोमीटर सड़क का निर्माण बन चुका है। 2011 में गंगा पथ बनाने का प्रस्ताव सरकार ने पास किया था, जिसके बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने 2013 में इसका शिलान्यास किया था।
पटना का मरीन ड्राइव पे आने वाले समय में बहुत जल्द बिहार सरकार दो बड़े स्टेडियम का निर्माण करने जा रही है। पहला जो कि फुटबॉल का स्टेडियम होगा और दूसरा ऐसा बताया जा रहा है कि क्रिकेट का स्टेडियम होगा। वर्तमान में आप देखेंगे तो पटना के मरीन ड्राइव पे आप पिकनिक स्पॉट जैसा नज़ारा संडे के दिन रहता है। इसको लेकर राज्य सरकार और भी गंभीर हो गई है और पटना के मरीन ड्राइव को बहुत ही जल्द पर्यटक स्थान में से एक बनाने की योजना तय कर दी गई है। फिलहाल आपको बताते चले दोस्तों, यहाँ स्विमिंग पूल, साइक्लिंग, उसके साथ साथ अलग अलग सुविधाओं के साथ मॉल भी बनाने जाने की तैयारी है। हाल ही में बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने इसका शिलान्यास किया और बहुत ही जल्द पटना के मरीन ड्राइव को चमकाने की तैयारी होने वाली है। तो इसी तरह का लेटेस्ट जानकारी के लिए आप हमारे चैनल से बने रहें। मिलते हैं फिर एक और नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना खूब ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।